नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Shiksha Academy के इस नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं बाल विकास एवं शिक्षाशास्त्र का टॉपिक है बाल विकास के सिद्धांत। दोस्तों यह टॉपिक का पार्ट यह दूसरा है, एक पार्ट मैं पहले ही अपलोड कर चुका हूं जिसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों आज का है वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आज का पहला प्रश्न है यहाँ पर, विकास कभी ना रुकने वाली एक प्रक्रिया है, तथ्य संबंधित है। ठीक है, विकास ना रुकने वाली एक प्रक्रिया है। दोस्तों यह जो कथन दिया गया है यह किससे संबंधित है? यह दोस्तों इसका है दोस्तों यह निरंतरता के सिद्धांत से संबंधित है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। किससे? निरंतरता के सिद्धांत पर आधारित है। ठीक है, इसके बाद अगला प्रश्न है, बाल मनोविज्ञान बालक के व्यवहार का सिद्धांत। बाल मनोविज्ञान बालक के व्यवहार का सिद्धांत है। क्या है? व्यवहारिक, वैज्ञानिक, शैक्षणिक या अनिवार्य है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि यह दोस्तों वैज्ञानिक है। ठीक है, कौन सा वैज्ञानिक सिद्धांत कहलाता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, बच्चे के विकास के सिद्धांत को समझना शिक्षक की सहायता करता है। बच्चे के विकास के सिद्धांत को समझना शिक्षक की सहायता करता है। तो, तो इसका right answer option number C, यानी कि शिक्षार्थियों की भिन्न अधिगम शैलियों को प्रभावी रूप से संबोधित करने में करते। ठीक है, इसका राइट आंसर सी रहेगा। इसके बाद अगला प्रश्न है, बालकों में स्नेह एवं प्रेम संबंधी आवश्यकताओं को प्रायः निम्नलिखित पथ के अंतर्गत समूहीकृत किया जाता है। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, संवेदनात्मक सुरक्षा। ठीक है, इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, बालक के व्यवहार को स्पष्ट किया जा सकता है। ऑप्शन ए है उन उद्दीपकों के संदर्भ में संदर्भ में जो उस पर कार्य करता है। ऑप्शन बी है उनके सामाजिक दबावों के संदर्भ में, ऑप्शन सी उनकी संतुष्टि इच्छाओं के संदर्भ में, या ऑप्शन डी प्रेरकों एवं लक्ष्यों की जटिल तंत्रों को में। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि प्रेरकों एवं लक्ष्यों की जटिल तंत्र के संदर्भ में। ठीक है, इसका आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, बालक का व्यवहार सदैव उत्पन्न होता है उसकी, बालक का व्यवहार सदैव उत्पन्न होता है उसकी मनोशारीरिक आवश्यकताओं की पूर्ति के फलस्वरूप या उसके प्रभावी मूल्य के फलस्वरूप या चिंता के साथ सार्थक असार्थक रूप से संयोजन करने के फलस्वरूप या सामाजिक आवश्यकताओं की पूर्ति के फलस्वरूप। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि उनके प्रभावी मूल्यों के फलस्वरूप होता है। ठीक है, इसके बाद अगला प्रश्न है, ब्रॉनफेनब्रेनर का विकास सिद्धांत आधारित है। ब्रॉनफेनब्रेनर का विकास सिद्धांत आधारित है दोस्तों, यह है जैव परिस्थिति पर आधारित है। ऑप्शन नंबर ए इनका राइट आंसर रहेगा। ऑप्शन नंबर प्रश्न है अठारहवा, ब्रॉनफेनब्रेनर की परिस्थिति का का सिद्धांत का तंत्र लघु मंडल संबंधित है। किससे संबंधित है दोस्तों? तो दोस्तों यह है इन सभी से संबंधित, यानी कि माता पिता से भी संबंधित है, शिक्षक से भी संबंधित है, संगी साथी से संबंधित है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा कि यह सबसे संबंधित है। इसके बाद अगला प्रश्न है यहाँ पर, एरिक्सन का बाल बाल विकास का सिद्धांत है। एरिक्सन का बाल विकास का सिद्धांत है। ऑप्शन ए मनोसामाजिक, ऑप्शन बी आर्थिक, ऑप्शन सी भौतिकवादी या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि मनोसामाजिक, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला प्रश्न है, एरिक्सन द्वारा प्रतिपादन बालक के विकास सिद्धांत की मूल अभिरुचि है। क्या है अभिरुचि? ऑप्शन ए व्यक्तिगत घृणा, व्यक्तिगत अभिप्रेरणा, व्यक्तिगत पहचान या व्यक्तिगत स्वार्थ। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि व्यक्तिगत पहचान। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। तो दोस्तों यह वीडियो यहीं पर होता है समाप्त। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करना और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय।